हेलो दोस्तों, trading with Raj YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज इस video में हम बात करेंगे एलटी फूड्स के बारे में, जिसे दावत के नाम से भी जाना जाता है। आपने बासमती का जो राइस आता है दावत का, दावत ब्रांड के अंडर, वो सब आप जानते होंगे, वो इन्हीं के ब्रांड है। चलिए डिटेल्स में जानेंगे। आज इन्होंने अपने मार्च 2021 क्वार्टर के रिजल्ट की घोषणा की है। रिजल्ट में कुछ निगेटिविटी भी है और पॉजिटिविटी भी है, दोनों नज़रिया को देखेंगे और डिटेल्स में जानेंगे। अब हमें बाय करना है, होल्ड करना है या सेल करके निकल जाना है, सारा चीज़ें डिस्कस करेंगे। लेकिन दोस्तों उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, इसी प्रकार के और भी वीडियोस के लिए अभी आप इस चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हमेशा प्रेस करके रखिए और हाँ दोस्तों, मेरे लिए सिर्फ एक लाइक कर दीजिए, ये पूरी तरह से फ्री है, मैं आपके लिए ऐसी video लाते रहूँगा। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और जानते हैं डिटेल्स में एल टी फूड्स के बारे में। दोस्तों आज है 26 मई 2021 और आज एल टी फूड्स का शेयर प्राइस अट्ठासी रुपये पचास पैसे पे ओपन हुआ था और लो बनाया था सतहत्तर रुपये पचहत्तर पैसे का और यहाँ पे हमें हाई देखने को मिला था एट्टी नाइन रुपये दस पैसे का। आज रिजल्ट में कुछ नेगेटिविटी है, इस वजह से आज इसमें बहुत गिरावट देखने को मिला था और सेवेंटी नाइन रुपये पे मार्केट बंद हुआ था। यहाँ पे ten point zero two percent का इंट्राडे में गिरावट हमें देखने को मिला था। बड़ी गिरावट मान सकते हैं क्योंकि उम्मीद जो हिसाब से था उस हिसाब से रिजल्ट नहीं आया है। तो देखिए कल इसमें डिलीवरी परसेंटेज 40 परसेंट उठाया गया था, उससे पहले 36 परसेंट, तीस परसेंट, मतलब अच्छा डिलीवरी परसेंटेज उठाया जा रहा था, लेकिन इसका आज जो रिज़ल्ट है वो निगेटिव हमें दिखाई दिया है। और रिटर्न की बात करूं तो ओवरऑल बहुत अच्छा रिटर्न दिया है। लॉन्ग टाइम पे अगर पाँच साल की बात करूं तो बहुत अच्छा यहाँ पे फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी है। दो साल में भी अच्छा रिटर्न, एक साल में भी अच्छा रिटर्न और यहाँ तक कि सिक्स मंथ और थ्री मंथ में भी बहुत अच्छा रिटर्न दिया है। अब देखिए दोस्तों, बात रिजल्ट की हो रही तो सबसे पहले रिजल्ट के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। अगर मैं क्वार्टरली देखता हूं तो यहाँ पे रिजल्ट में हमें लगातार एक कांस्टेंट के बाद गिरावट हमें देखने को मिल रही है। अगर मैं लास्ट क्वार्टर की रिजल्ट की बात करूं तो यहाँ पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर मुझे अच्छा ग्रोथ देखने को मिल रहा है क्वार्टर ऑन क्वार्टर, लेकिन अगर मैं ईयर ऑन ईयर की बात करूं तो यहाँ पे मुझे गिरावट देखने को मिल रही है, क्योंकि पिछले साल सेम क्वार्टर में ग्यारह सौ निन्यानवे करोड़ का रेवेन्यू हुआ था और इस साल ग्यारह सौ उनतीस, तो यहाँ पे कहीं ना कहीं से निगेटिविटी हमें दिखाई दे रही है। अगर मैं यहाँ पे नेट प्रॉफिट की बात करूँ तो हमें वो क्वार्टर ऑन क्वार्टर लगातार गिरावट दिखाई दे रहा है, जो एक अच्छा चीज़ दिखाई नहीं दे रहा है मुझे एक इन्वेस्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से। और देखिए last quarter, quarter on quarter और ईयर ऑन ईयर में थोड़ा सा ग्रोथ है, यहाँ पे six sixty one point eight two प्रॉफिट हुआ इस बार और पिछले बार 61.37 तो थोड़ा सा ज़्यादा ही है ईयर ऑन ईयर, लेकिन इतना काफ़ी नहीं है क्योंकि लगातार यहाँ पे नेट प्रॉफिट में गिरावट हमें देखने को मिल रहा है। अब दोस्तों चलिए अब हम बात करते हैं एनुअली देखते हैं सेल्स में, तो यहाँ पे लगातार सेल्स में हमें इंक्रीमेंट दिख रहा है। हमें सिर्फ एक दो क्वार्टर की लेकर नहीं चलना है, अगर हम इन्वेस्टर हैं तो हमें लॉन्ग टाइम का सोचना है। और यहाँ पे अगर लॉन्ग टाइम की सोचूं तो यहाँ पे हमें रिजल्ट में कोई ख़राबी नहीं है, क्योंकि देखिए पिछले मतलब लगातार इसके रेवेन्यू में लगातार बढ़ोतरी देखने को मिल रहा है। अब मैं एनुअली बात करता हूँ इसके नेट प्रॉफिट की, तो यहाँ पे हमें इस साल भी बहुत अच्छा प्रॉफिट हुआ है, दो सौ तिरानवे करोड़ का प्रॉफिट हुआ है इस साल। पिछले साल यहाँ पे 203 करोड़ का प्रॉफिट हुआ था, तो रिजल्ट एक प्रकार से अच्छा ही है। बस यहाँ पे जो है क्वार्टर ऑन क्वार्टर जो गिरावट जो दिख रहा है वो चीज़ें निगेटिव है। और दोस्तों मार्केट में सेंटिमेंटल चलता है, सेंटिमेंटल में निगेटिव चीज़ देखने को मिला, तो यहाँ पे जो है जिस हिसाब से उम्मीद की गई थी उस हिसाब से यहाँ पे रिजल्ट नहीं आया। लेकिन दोस्तों कोविड का इम्पैक्ट भी तो था, लॉकडाउन था बहुत सारे जगह और दूसरे कंट्री में भी इसका एक्सपोर्ट होता है, तो वो सब चीज़ें इम्पैक्ट किया है कहीं ना कहीं से इसके रिजल्ट पे, इस वजह से आज हमें गिरावट देखने को मिला था। दोस्तों अगर आपने ऑलरेडी लेके रखे हैं या लेना चाहते हैं तो आपका क्या सलाह है, आप इसमें होल्ड करेंगे, बाई करेंगे या सेल करके निकल जाएंगे? सारा चीज़ें मुझे कमेंट में ज़रूर बताना, मैं आपके कमेंट्स रेगुलरली पढ़ता हूं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं और डिटेल्स में जानते हैं। दोस्तों ये एक 2805.04 करोड़ का एक स्मॉल कैप कंपनी है और इसका ईपीएस है 8.49। और यहाँ पे पी रेशियो की बात करें तो 10.33 पी रेशियो है और इंडस्ट्री का पी छियासठ दशमलव चार चार है। मतलब ये स्टॉक अभी भी आपको इंडस्ट्री से कम प्राइस पे मिल रहा है। बुक वैल्यू की बात करूं तो तिरपन दशमलव चार चार है और फेस वैल्यू है एक रुपये। तो दोस्तों इस स्टॉक ने नब्बे रुपये का ज़बरदस्त हाई बनाया था और अब ये रिजल्ट आ गया तो यहाँ पे गिरावट हमें देखने को मिल रहा है। और आगे और भी डिटेल्स जानेंगे। और बावन वीक का जो लो था इक्कीस रुपये। कंपनी के पास डेट है एक हज़ार सात सौ चौंसठ करोड़ का और कैश है कंपनी के पास चौबीस दशमलव नौ करोड़ का। प्रमोटर्स का होल्डिंग छप्पन दशमलव आठ परसेंट है और ये थोड़ा थोड़ा क्वांटिटी में अपने होल्डिंग्स को लगातार बढ़ाते हुए नजर आ रहे हैं। टोटल एसेट की बात करूं तो यहाँ पे थ्री एट वन एट है करोड़ और यहाँ पे कोई भी जो होल्डिंग्स है इसका गिरवी नहीं रखा। ये बहुत अच्छी बात हमें देखने को मिल रही है। देखिए दोस्तों ये 25 मई का डेटा है, इस पर आज का डेटा इंक्लूड नहीं है। तो इसमें अगर मैं कंपेयर करता हूँ निफ्टी फिफ्टी ने से तो निफ्टी फिफ्टी ज़ीरो पॉइंट सेवन परसेंट का रिटर्न दिया है। वन वीक में इस स्टॉक ने टू परसेंट का रिटर्न दिया है, लेकिन आज निगेटिव है तो यहाँ पे निगेटिव देखने को मिलेगा आज का अगर इंक्लूड करें तो। थ्री मंथ की बात करें तो जीरो दशमलव सात परसेंट का यहाँ पे रिटर्न देखने को मिल रहा है निफ्टी फिफ्टी में, लेकिन इस स्टॉक में sixty nine point five percent, तो यहाँ पे अगर दस परसेंट घटा भी देते हैं तो फिफ्टी नाइन परसेंट का रिजल्ट हमें रिटर्न देखने को मिल रहा है, तो यहाँ एक प्रकार से अच्छा ही है। दोस्तों अब मैं इसकी कंपेयर इन्हीं के सेक्टर से करता हूँ, एफएमसीजी सेक्टर से। तो यहाँ पे वन वीक में जीरो दशमलव वन परसेंट का ग्रोथ देखने को मिला है, तो इस स्टॉक में टू परसेंट का, इसमें भी आज का डेटा इंक्लूड नहीं है छब्बीस मई का। और थ्री मंथ की बात करूँ तो यहाँ पे फाइव पॉइंट फोर परसेंट का रिटर्न दिया है, तो इस स्टॉक ने दिया है सिक्सटी नाइन पॉइंट फाइव परसेंट का। तो यहाँ भी ये स्टॉक जो है शॉर्ट टाइम में बोलूँ तो गिरावट है, लेकिन थ्री मंथ में बोलूँ तो यहाँ पे अच्छा रिटर्न देखने को मिल रहा है, आउट परफॉर्म देखने को मिल रहा है। एक चीज़ हमें यहाँ पे थोड़ा निगेटिविटी देखने को मिल रही है, फॉरेन इन्वेस्टर ने इसमें अपने होल्डिंग्स को घटाया है दोस्तों, तो यहाँ पे एक निगेटिव चीज़ देखने को मिल रही है। और एक अच्छी चीज़ ये भी है कि प्रमोटर्स ने अपने होल्डिंग्स को जो गिरवी रखा हुआ था वो लगातार कम कर दिया, अब उसका कोई भी होल्डिंग्स जो है गिरवी नहीं रखा है। और दोस्तों अगर मैं चार्ट की बात करूं तो ये स्टॉक हमेशा अपने 50 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के ऊपर ट्रेड करता है और सपोर्ट लिया भी है तो यहीं से सपोर्ट लिया है। तो यहाँ पे हमें जो है अब अच्छी तेज़ी बनते हुए नज़र आ रही थी, लेकिन रिजल्ट की वजह से गिरावट हो गया है। तो यहाँ पे दोस्तों अगर ये बहत्तर के लेवल को क्रॉस करता है तो आप इसमें और बड़ी गिरावट देखने को मिल सकती है। लेकिन अगर आपका गोल लॉन्ग टाइम के लिए तो बहुत अच्छा स्टॉक है, लॉन्ग टाइम के लिए होल्ड कर सकते हैं और बिल्कुल आप लॉन्ग टाइम के लिए होल्ड कर सकते हैं। और चलिए दोस्तों इस video में इतना ही। अगर video आपको अच्छा लगा हो, मेरे बताने का स्टाइल पसंद आया हो तो बिल्कुल video को लाइक करना, मुझे आपके एक लाइक से बहुत मोटिवेशन मिलता है। चलिए दोस्तों मिलता हूँ फिर एक नए video के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, thank you.